गुरुजी श्रीबीवी चौहान जी के चर्णाम सचत्पुनाम आनंदी माको सचत्पुनाम स्वेश जीगो सचत्पुनाम और यहाँ इस भी मेंबर्स का मेरा नमस्कार गुड इवनिंग आप सब का इस जो मीटिंग में बहुत बहुत स्वावत है आज की हम जो मीटिंग शुरू करते हैं जिस किसी सादक का कोई परसन है या अपना अनुभाव शेयर करना चाहते हैं तो अपने आपको अनुभाव शेयर करना चाहते हैं तो अपने आपको अनुभाव शेयर करना चाहते हैं तो अपने आपको अनुभाव शेयर करना चाहते ह जी माता जी अभी किसी का सवार नहीं है सादक जुड़ रहे हैं तो देखिए एड़्वास निव डाइट सिस्टम जो हमारा ये है ये कोई पथी थरापी नहीं है कोई टीटमेंट नहीं है कोई इलाज नहीं है ये एक भोजन परिवर्तन करना है भोजन परिवर्तन मतलब क्या ना एक्चुली हमारा जो आहार है वो आहार लेना है जो हम भूल चुके हैं तो हमको खली सिखाया जा रहा है, हम उस सिख्या प्रणड़ी को ज़्यादा देखते हैं, जो हमको पढ़ाया गया, जो बताया गया, परिवार वाले ने, समाज ने, माता पिता ने, ये खाओ, ये खाओ, आयरुवेद का बताया गया कि इस ताइम में खाना, उस ताइम में ख खाना रात को नहीं खाना ये चीजे ये सब चीज जो सिखाया गया है वह हमारा को भुलना है और हमारा भोजन जो है ओ है तो यही हमारा आहार है जो इसी आहार को पूरी जीवन सैली बना रहता है बहुत लोगों का प्रसना यही होता है कि कितने महने कितने दीन तक करना है बहुत फोन आता है हर दम एही सवाल कितने दीन तक करना है कितने महने तक करना है जब तक हम इस चीज को समझेंगे नहीं कि यह actually क्या है हम यह सोचते हैं कि हम खाली इलाज के लिए कर रहे हैं खाली हम सौस्थ होने के लिए सारीरीक रूप से निरोगी होने के लिए बस निरोगी हो जाए अब फिर हमको ओ ओ चीज खाने को मिल जाए जो हम खाते थे ओ मतलब जो मसाला नमक का सहारे जो स्वाद लेते थे ओ मिल जाए तो इसके लिए ये सवाल करते रहते हैं बार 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 तो आपको ये समझना पड़ेगा understanding नहीं होगा समझ नहीं होगी तो आप इसको अपनी lifestyle नहीं बना पाएंगे इसको आपको lifestyle बनाना है lifetime तक तहीं तो आप ऐसे धके खाते रहेंगे कभी यहां कभी वहां कभी वहां बैस इसको पूछो उसको पूछो खली पूछते रहेंगे अपनी दिमाग नहीं लगाएंगे, अपनी बुद्धी नहीं लगाएंगे, वरमात्मा ने बुद्धी यह है, मानव जनम यह है, तो अपना थोड़ा दिल दिमाग को खुला रखना है, जैसे दूसरे पसु पंची, कुछ भी आहर उनकी आहर लेते हैं, उनको कुछ बताना न ही पढ़ रहा है, कि यह तेरी आहर है, जैसे बिल्ली, बिल्ली चुहा के पीशे जाती है, चुहा ही खाएगी, उसको पता है, यही मेरा आहर है, लेकिन आप चुहा को देखने से नहीं खा पाएंगे, क्योंकि वो आपका आहर नहीं है, ऐसे आपको देखना है, आपका आहर प्रसेस बला में तो बीना प्रोसेस बला फूड ही आपका आहार है तो आप उसी पे जाएगे और उसको अपनी समझ के करिए कि यही एक्षोली हमारा आहार है जो हम भूल चुके है तो जैसे जैसे आब आगे जाएंगे बाद में आपका मनी नहीं होगा आग में पकावला भोजन खाने के लिए अजब भी आपका आग में पकावला भोजन खाने को मन होता है उसी टाइम आप फ्रूट खा लीजिए उसी टाइम जो भी चीज आपके पास गौर्णमेट पूर है, खीड़ा है, टर्माट पूर है, जो ही है, उसको पेट भरके ले लिजिए, माइन नहीं इदर उदर होगा, लेकिन आप इतना करने ही पाते हैं, बैस आपका वही कुक पूर के तरफ ध्यान चली जाती है, जब खाना बनाते भी हैं अगर आप कोई, त कि इसको परोस रहें तो पहले खा लिजिए, फिर पॉरसी है, फिर क्रेभिंग भी नहीं होगी, लेकिन इतनी पूछते हैं कि कब खाएं, कब खाएं, कब खाएं, कब खाएं, कुक फूर, तो आग में पका वहाला बोजन जो मूरूत हो गया, जो मुर्दा हो गया, जिसका सत्तो नश्ट हो गई जिसमें कोई हम प्रभु का एनार्जी को एनार्जी लेस कर दिये और उसको खा कि हम खूस हो रहे हैं और उसी के लिए फिर दीन गिन रहे हैं कब खाएं तो इसके लिए थोड़ा आप सजग हो जाईए आज इसलिए बोलू आज सुरेश बेटा ने इतन बहुत सुन्दर लेके आये मतलब सब्जी मंडी से इतने चीजें लेके आये मैं गिंती करी कि 17 आइटम 17 आइटम 17 आइटम 17 आइटम थी 18 आइटम था तो मैं तो सोची कि दीन बर्मे मैं क्या खाऊं क्या ना खाऊं मैं दिमाग वले कि यह तो पूरी अलग अलग आइटम को खाएंगे भी तो दीन पूरी उप सब आइटम को खा नहीं पाएंगे इतनी चीजे थी कुछ बनाने की जरौत नहीं है कुछ समय नश्ट करने है आज ही टीज इसको पक सब्सक्राइब को भी दुकांदार को भी जुन्होंने लेकर आ रहे हैं और जो लेकर आए सुरेश बेटा इन यहां तक पूंचाए मतलब मैं बैठे बैठे मैंने कोई खाम भी नहीं कोई नोकरी नहीं कोई चाकरी नहीं कोई सर्विस नहीं कुछ भी नहीं फिर भी परमात हमको इतनी काबिल समझे और हमको हमको उनी का हाथ का प्रसाद मिल रहा है मैं तो दिल खूस हो गया धन्यवाद दे के मैं सभी चीज को प्यार से चू मिली मनवली प्रभू आपका मतलब इतनी हमारे प्रतिक रुपा रुपा दृष्टी है लेकिन हम यह चीज को एसस नहीं कर पा रहे हैं क्यों ना आपको खाली आपके मतलब इंटर्फियर प्रभू का काम में इंटर्फियर करने का मन है महवाल ने जो बना के जिए उसमें खाने के मन नहीं है आपको फिर अपनी मतलब आग में पका के उसको अपनी प्रभू कार्जम में अखल अन्राज करने के आपका मनें तभी आप स्वस्त नहीं हो रहे हैं पुरी तरह से ना मन से ना से अपकी अहसास हो रहा है ह pods Whatsapp के साथ हम ओज पोत हैं इस चीज की अखल नहीं हो पा रहे है उनकी एक अदुरू शक्ति सब कुछ कर रहा है इस चीज की अनुभब में नहीं आप रहे हैं मैं कर रहा हूं मैं कर रहूं अपना कर्तापन में हम रह रहे हैं तो मेरा तो आज दिल खुष कितनी कलर, रंगीन, उसका उपर में आज वीडियो बनाई या, अकाल अपलोड हो जाएगी, इतनी कलर, हम इतना कलर हम खुद बेर नहीं सकते, परमात्मा ने इतनी कलर फुल हमको चीज दे रहे हैं, रंग, रंगनियां, यह द्रूट डालने की परमात्मा का रंग को नहीं देख पा रहे हम जो उन्होंने रंग बना के दे रहे हुशी पर दन्यवान नहीं दे रहे हमारा मतलब दीमाग कहा है यह चीज में बोल ले हूं तो आप लोग थोड़ा जाग जाएए जाग के चल पड़िये बैग गयर माथ जी जो एडवांस नि बीक बेच नहीं कितना दीणर सामका भोजन भी खाते रहेंगे जिसके लिए जो छो खाने से बीमार या रहा है इसलिए तीन मईने चोड़ दभ फीर खाओ चार मेने चोड़ दभ फीर खा आड़े क्यों जब पता ही लग गया इस खाने से ही बीमारी आई ती यह अनिमल प् प्रभू के प्रति विश्वास नहीं, समर्पन नहीं, वेल पावर नहीं, तो इसके लिए तोड़ा आपने आपको सवाल करिये, आत्मविसलेशन करिये, अब पूरी तरह गौर्णमेड फूड पे रहिए, जो प्रभू ने आमको प्रसाद दिये है, बना के, उनको अहसास करिये, वाह, वाह करके, कितना मिठास है उसमें, आज मैंने अभी साम को सुरेश बेटाने में, कारके, हमार जापानी प्रूट हिमाजल प्रदेश का अभी पूरी एक थाली भरके मैंने जब भूक लगी, असली भूक में ली, और उसमें इसके साथ कुछ भी चीज की, वहाँ इतनी मिठास था प्रभू का, इतनी रस था उसमें, लेकिन हम उसको अहसास नहीं कर पा रहें, वो धन्यवाद नहीं दे पा रहें, और तभी आम, मैंने मैंने, क्या पकावाला बोजन, और इसमें तो इतनी स्वाद है, तो आप भी थोड़ा ऐसे लेने की प्रयास करिए, धन्यवाद दिजिए, ओवाब में भरिए, उनको एहसास करिए, प्रवरमात्मा का कुरूति को, उसमें एहसास करिए, फिर देखना आपको, क्या आनन्द आएगी इस चीज में, तो आप करिए इसको अपना ये, और एडवास सिस्टम का अपना लाइफ अंजी देव धर्जी अपने आपको अन्वीट कीजी, अंजी देव धर्जी आपने हैंडरेज के आपने आपको अन्वीट कीजी, अजी देपक नागबर जबने आपको नुइट कीजिए अन्दीमा बहुत बहुत प्रणाम सुरेश जी बहुत बहुत प्रणाम प्रणाम आप से जुड़ने के लिए बस ऐसी थोड़ा बात करने के लिए बाकी मैं जूस डाइट पर चल रहा हूँ और दिन में चार बार सुबह डीटॉक्स जूस फिर पालक और रमाटर का जूस फिर गाजर का तो यही चल रहा है अभी तो ठीक है ऐसा थोड़ थोड़ी एनरजी इंप्रूव हो रही है मैं एक दिन के लिए ऑफिस के काम के लिए अभी एमदाबाद भी गया था लास वी कोई ने बारा अक्टूबर से मैंने जूस फास किया था फिर नमरात्रों में निर्जला किया था उसके बाद से जूस फास कर रहा हूं बीच में हफते में एक बार दो हफते एक दिन का निर्जला किया था बाकि जूस फास चल रहा है कुछ भी सॉलिड अभी मैंने नहीं लिया है दिनने दो बार सुभे और दो बार शाम को इनिमा करता हूँ और अभी कैसा फीलिंग हो रहा है आपका फीलिंग अनर्जी वाइस तो ठीक है लेकिन अभी ऐसे थोड़ा मुँपे या वेट में अभी कुछ ऐसा फरक नहीं आया मैंने वैसे मैंने सिर्फ दोई बार वेट किया है तब से तब से मैं आया हूँ तो उतना ही है वेट काम नहीं होगा लेकिन बढ़ने में थोड़ा बढ़ेगा अपने अप जब बढ़ना होगा अपने अप बढ़ेगा है और बाकी देखिए दीरे दीरे थोड़ा अजय से बढ़ जाएगा थोड़ा सा और एनरजी आ जाएगी थोड़ा निर्जला का एका दिन प्रहास करना अजी वैसे मैंने अभी वो संत्रा बगेरा या ऐसे चूज के भी नहीं लिया है मैं सोचता बादा एक बड़ दो महीने हो जाएए फिर तोड़ थोड़ा शौ्रूदा करूँ भा रूँगा कर सकते हैं न माताजी कि दो मेंने तीन मेंने कर लो चूस के रस ले कि सोचा था ओभी खाने का ने हम सूरेजी आप मिूट पे हैं कोई भी फ्रूट्स जो भी आप चूस के फाइबर बार फैकेंगे वह एक किसमें से जूस ही होगा हमेने वह शुरूट नहीं किया है वह मैं सोच रहा था अगले अपते से शुरू कर दो ले सकते हैं तो बाइए बाइए ग्रूगराम से ओर भाई आय थे अभी मेनूका नाम बूल गया पिछले अपते आय थे यहां तस दिन रुके थे अच्छा तो कल मैं लिस्ट बनाऊंगा गुरुगराम के इतने में साधक हैं और शिविर के लिए बोल रहे थे तो आपको उनकों में लिस्ट बेज़ दूँगा सारे कठे होकर प्रोग्राम बनाओ तो तो तिन तो और मित्र भी हैं वो भी समझना चाहते हैं तो अगर शिवि कि मैं जादा से जादा कर लूँगा कब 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 का आप सोच रहे हैं वो कल मैं लिस्ट बनाऊंगा गुरुगराम के जितने मने साध हैं सभी के लिश्ट बनागे आपको बेज़ दूगा और अमीत भाई को बेज़ दूगा वो सभी आपस में आप करना थोड़ा सा डिसकस क अच्छा कहा आजाएंगे जाएंगे तरी को अच्छा कहां आ जाएंगे जाएंगे फिर उसाथ में आएंगे अच्छा अच्छा तो आई गई फिर मतलब शिविर अभी पास में हैं अच्छा प्लानिंग के लिए आप बोल रहे हैं जैसे आप लेंगे वैसे हैं अच्छा बहुत बहुत परनाम परनाम जी है मांत जी अपने आपको अन्विक की जी प्रणाम को प्रणाम और बागी सब साधिकों को मेरा नमस्कार मैं नरहर हुए पैंदे कब दिकर के सबस्क्राइश हुआ है और हम लोग मतलब निर्जला कभी नहीं करते हैं लेकिन मुझे हर बार शाम को श्क्राइश लगता है कि मैं अब कर दो कुछ फूर्जी फेलों कुछ खालू लेकिन मैं मतलब फिर में आर या पार करता हूं लड़ाई कि जैसे बार बोला गया है वह नहीं बुला है कि हमको हमारी बॉड़ी के अलावा एक मिनट भी एक सेकंड भी हमें उसे सब्सक्राइब करना है कि मैं ऐसा तो नहीं हो पाएगा तो मेरा सवाल है कि आवाज है कुछ को कैसे समझे इसके अंदेवाद दूइधा है मुझे असा लगता है कापी काफी लोगों के साथ रहती होगी है इंग्लिश में बोलते हैं तो हमें पता नहीं पड़ता है कि बार सब्सक्राइब कर रहा हूं कि अच्छा काम हो रहा है जबर्दस्ति निर्जला जो करते हैं आप निर्जला है यह नहीं पर निर्जला नहीं होता है निर्जला मन से होता है जो मन से हम करेंगे कि हाँ मैं तो अपना यही हमारा रास्ता है जी पर हमें आके जाना है अधादी पर रही ऌज में के आवाज के नंहीं है आप नन की बात दबादेतें खाने के समय को दिमाग की बात उपर लीज़ाए नहीं कहां तो लड़ाई तो लड़ाई तो आरपार की लड़नी होती ना कभी भी लड़ाई वार पार की होती लड़ाई तो तो बतलो ऐसा हम करते रहे हैं मतलब बिलकुल करता हूं कबूल भी करता हूं और मैं जानता हूं लोग देखा वह दस साल हो गये हैं वह लग भी नहीं चोर पाएं इसका मतलब यह नहीं कि हम सीख कर रहे हैं हम तो गलती कर रहे हैं तो एंडियस फालोर है नहीं आप उस बात पर चलो ना अब यू में राइड हो सकता है पर लेकिन इतना हम कर रहे हैं मों उसको छोड़ना नहीं चाहता हूं उसको पकड़कर रखना चाहता हूं और आज तो नहीं चूटा है इसमें जुट बुलने की कोई कहानी नहीं तो बात हो इना कल अगल कभी आया इन्यें अगले दिन पका हुआ खाली है तो क्या फाइदा हुआ उसी निर्जला का बताईए तो अभी मुझे बाकिसाथ को से अनुरोज है कि अपना अनुभा कुला है कि इतनी दिन में चोड़ा और कैसे चोड़ा मेरा यह मानना है कि आप है आनंदी माता जी है चोहां गुरूजी है नरव भाइपांजय कुछ गिनेचीने लोग है पचास लोग भी नहीं हूंगे जो फटावा खाना बिल्कूल नहीं खाते है अपिश्ब्सक्राइब का वाजनुने दो सार्व से नहीं खाया हो इस अभी कर आधर हों going cheesla 15 prawda कर रहे हैं धिको इंसान के लिए कुछ भी काल जिनाई गिए कि उसी के उपर ही पहले अभी मैं बताई कि हम इस चीज को समझ के यह यह अन्दर में कर तो जैसे दूसरे पसु पंची से भी हम हम अपने को हीन कर दिये जबकि मानब जीवन सेष्ट जीवन बोला जाता है लेकिन दूसरे पसु पंची दूसरे का पराईम का आहर किसी दूसरे का आहर को आँख उठा के भी नहीं देख रहा है लेकिन हम ने क्या कर रहे हैं ये चीज हमको पत इसको अंदर से स्विकार नहीं करेंगे कि हमारा आहार यही फल सब्जी सेलाड यहीं है तब तक मतलब आप स्विकार अभी करनी पाए हैं मन से अंदर से तभी साम का चोड़नी पा रहे हैं और समया योगेश्य थोड़ा सा बताएंगे इसके बारे में योगेश्य जुड़े होंगे प्रिति देख बोटाएंगे ठ्ला सा हुआ योगेश्व मेंसे वैदियुम्ही कहा है श्राः ने किस वीडियो में प्रीटि युद्हेंय型 पाए थे वाइं बताई ह än जोगेस वीडियो मेरे पास बेजी आप अभी बेजिए मीटिंग खतम होते ही बेजिए अधिये मन्त जे अपने आपका अन्मेट कीजी जोगेस बतो हरी अम्मा जी हरी हम बेटा कि दो साल से जात हो गया है और पकावा खाना खाया है कोई भी वीडियो नहीं कोई वीडियो सब्सक्राइब से पूरी तरह पूर्ण मेर्फूर में है पूरी तरह है है विल्कुल कि इनको थोड़ा सा यह बताई आपको पकावा बोजन थोड़ने की मत कहां से मिली कैसे आपको हिम्मत मिली मुझे जो बीमारी को इतना सिर्व में जो ब्रेंश्टोक वा था तब इसे हिम्मत आई थी मतलब यह मेरे अच्छे के लिए हुआ मुझे ऐसा लग रहा है हुआ हुआ है और वाई जी अगर ऐसी कोई वीडियो हो तो मुझे भी बाइस मजे पतल है कि मतलब मुझे अभी इतना अच्छा एक्सपिरेंस हुआ है मतलब बिना की विदाउट एनी मेडिशन और वर्ट की अनके अरेबल डिशीज को ठीक हिया तो शिर्फ यहीं से पोसिबल हुआ है और मैं सब को कहना चाहूंगे एंडियों को जोइन करो तो यह कोई कैसी सिर्म कैसी भीमारी है मेडिकल साइंस ने हम क्या मैसेज करने हैं कोई मैसेज ही है माजी कि योगेस्ट के लिए है कि अच्छे दिख रहे हैं पहले से मैसेज यही है कि सभी एंडियस को मैं तब दिल दिल से फोलो करें और इसमें ना जैसे एक पेसेंस और चार पॉइंट है हिम्मत पेसेंस और विश्वाज और चोथा है इमांदारी तो रिजल्ट मिलेगा आप तो बहुत बढ़िया बीडियो बना रहे हैं एक बीडियो आप बनाना है कि बोल के अपना बोल के फोटो डाले हो ऐसा फोटो डाल के बोल के बढ़िया बीडियो बनाए एक नया बीडियो जब आपका चला जाएगा लोगों का पास पी समझ में आ जाएगा कि पूरी डीटेल बाइए कि आप कितने साल से गॉर्डमेंट फुड में हैं आपका क्या बीमारी था आपका कैसा आपने कैसे ठीक हुए कहां से ठीक हुए और जो फोटो वगरा डाले हो फोक बगरा डालके बोलके जैसे बढ़िया आपने बना रहे हो उसको करिए ठीक है ताफ भी सादुकों मिल जाएगा रिपलाइ भी वीडियो जाएगा जाएगा जब नहीं है थेंक यू जूर वाजी थेंक यू गटा मैं भेज़ दूँगी कैसा बनाता है फिर बनाओ अजी खारिया मेरे को अधियो पासना जे अपने आपको अन्मीट कीजी अजी अपासना जे अपने आपको अन्मीट कीजी मेरी आवास सुन रही है यह भी आ रही है आ रही है क्या यह भी आ रही है बोली प्रणाम अनंदिमा प्रणाम सुरेश भाई प्रणाम और सभी सादुकों को मेरा नमस्कार उपासना पूने से बात कर रही हूं अनंदिमा मैं वही सुबा जूस ले रही हूं डीटॉक्स जूस और फिर उसके एक मतलब भूख के हिसाब से मैं आगे फिर वो फ्रूट ले लेती हूं एक ही तरह का उसके बाद सैलिड अगर टमाटर लिया चटनी के साथ ग्रीन चटनी के साथ तो ऐसे चल रहा है अभी तो लेकिन मेरे को बॉड़ी में बहुत स्यादा वीक्मेस है बेट तो कम होई रहा है और ठंड में ठंड इनी लगती है कि बस शिवरिंग रहती है बॉड़ी में अभी थोड़ा सा मैं बैठ पारी हूं तो बढ़े बारी बारी स्वाटर डालने पड़ रहे हैं 28 डिगरी में यहां फ्रीजर बन रहा है तो यह गंदगी की बज़ा से है रहा है जब तक हम अपने विचार नहीं बतलेंगे तब यह तक ठंड है और वेट मेरा और कम हुआ है आज 33 था तो चलो वह तो कम हो गई हो तो कोई परेशानी नहीं है यह जो है नारीव जो हम पानी वाला नारीय लेते हैं उसकी जो पतली मुलाई होती है वो ले सकते हैं यह बे ले सकते हैं कोशिश की जिने जितना हो सके निर्जला भाई मेरे से नहीं हो पारा मैंने कोशिश की थी काफी कोशिश की थी नहीं हो पारा इवन जूस पर भी मैंने यह आपारी कोई बात नहीं पतला मतलब उस पर आगे नहीं बढ़ जाना उसका मोटा भी निकलती है तो डाप का पाने में मोटा भी मलाई निकलती है जी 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 उमुटा वाला को नहीं खाना हूं हां जी हां जी तो कोई नहीं हो रहा है बड़ी को देखके करिये किसी को पूछने की जुरौदी नहीं है लेकिन आप आपकी मतलब हिसाब से रसाहर पाएंगे तो ठीक है जी तो चबा के रस देजी है चचा पिकी है तो उसमें तो फाइबर थोड़ा बहुत जाता है या बड़ी में तो वहां वहीं ले रही है जबा के रस ले रही है तो मा यह जैसे पहले चार टमाटर खा लिये तो उसके चटनी के साथ ट्रमाटर खा लिए तो फिर उसके बाद मैं खाती हूँ अगर मूली है तो वो एक मूली ले ली तो उसके बाद अगर भूख लगी है तो फिर कोई दूसरा वो ले लिया वही की चबा के वो छोचा फैंक देती हूँ हर पर अजी वीडियो भी देखी थी तो आपने बताया मैं ऐसे खा रही हूँ उससे बढ़ा सपोर्ट मिलता है कोई दें प्रणाम मां प्रणाम भाई प्रणाम अजी क्रिशन कुमार जी अपने आपको अन्मीट कीजी हलो जी बोनी आननली माता जी प्रणाम सुरेश मलिक जी प्रणाम और सभी साथकों को प्रणाम मिलत्रिशन कुमार सास्त्री कैथल हरियाना से अभी एक साथक ने कया था कि क्या कोई और भी इस नियम को पालन कर रहा है मैंने 19 फरवरी 2022 से NDS को अपनाया था और आज तक कुछ भी ऐसा नहीं खाया जैसा वो प्रशन कर रहे थी साथ लोग ही इसको अपना रहें तुबह में ग्रीन जूस लेता हूं 11 बजे और उसके दो गंटे के बाद कोई भी फ्रूट लेता हूं फिर च्यार बजे फिर कोई जूस लेता हूं रात को फिर फ्रूट लेता हूं तब से लेके अब तक यही मेरा चला हुआ है और तकरीवन दस महिने होच के है इसको ऐसे बहुत सारे साथ देखें करिसन वह एकम नहीं है बहुत सारे साथ देखें ऐसी बात नहीं है इस तमये मेरा टोटल 32 किलो वेट कम हो गया है माले 87 किलो था जब मैंने शुरू किया था और मेरी सकल दिख भी रही है मैं जून में आया था तब भी आपने देखें रहा तो वेट मेरा अब लगातार पांच महिने से बावन साड़े बावन इतना ही रहता है कोई मेरे कुस्टी परवाब भी निए सभी है कोई अनरजी में कमी नहीं है, पूरा स्कूल में काम करता हूं, गव साला में जाता हूं, जो भी कारिये सहली है उसमें कोई कमी नहीं आई है और इस से इतना पैदा है कि मैंने आज तक जर्शी नहीं पहननी है अभी मैंने रजाई ने ओड़नी शुरू किया है ठंड नहीं लग रही है प्राकिर्टिक में ज्यादा तक्त है ऐसा अनुभव किया है अभी मेरे चेरे पर थोड़ी फुन्सिया निकली है यह पता ने कोई गर्मी यह क्या है स्रीर की यह कोई स्रीर की निकलते हैं इसलिए अब उस्तरा फिराया है यह सिर्पेवी क्योंकि सिर्में भी दो तिन फुरूंसिया निकली थी बड़ी बड़ी तो अपना ठीक होगी है कोई मैंने दौई निलिया है और इस समय में के दोरान मेरे को दो बार बुखार आया है वो भी पानी पत्टी से उतर गया है मैंने कोई दौई लिया है और में आसाम में गया हुआ था, मेरे एक बार रात को दаст लगे, नो दस्त लगे, फिर मैं ने परदीप साजी से फोन किया, बंबे, उन्होंने बताया, और मेरी फ्लाइट थी सुबही, मैंने उनसे पुछ आप ऐसे ऐसे हो बिकि charities बताया के आप दो बार और निमा करो में अपनी साथ रखता हूं कहीं भी बाहर जाता हूं तो दो बार निमा करने से में कैथल तक सही आया मेरे दुबारा दस्त लगे नहीं है ना मैंने कभी कोई द्वाई लिये माल 19 फरवरी के बाद मैंने दुआई नाम की चीज का पता भी नहीं क्या है जबकि पहले मेरे सुगर थी 436 रहती थी तब से लेके अब तक सुगर माल कभी 105 होती है कभी 110 कभी 112 सुगर भी नहीं बढ़ी है और जबकि मैं खजूर का भी सेवन करता हूं गन्य के रसका भी सेव नहीं लिए जबकि मेरे पास 14 सो गाए है हम दूद सप्लाइब करते लेकिन में खुद नहीं हाथ भी नहीं लगा रहा हूं तो जो सब्सक्राइब बोली बोली एक इसा कुछ निया सब नियम से कर रहे हैं और जिम कीजिए कि वहाला इससे करें उसको अथ गामों में फरीद Witness कर जी किसी के भी बच्चा वोता है न उसको सärtות कुछ आई ञाए हमारी विस वह हमारी बच्चों कि पोटो वे जो आप देखना पूरे गोल में टॉन है हम्हें कोई लाल्च नहीं है कि शेलत्स कि बात नहीँ है जो चीज लुग कर देने का भी हमारा हट हक नहीं है उसको न को तो वह भी कर देंगे दिर दिरे फरीजी है ना वह भी करेंगे कर देंगे लिए उनका दूद उनके लिए ना यह एक हिंसा एकुरेलिटी है हम कोई गाहर का हम उसको बिना पर्मिशन से हम दूदू निकाल रहे है उसको पूछने रहे है वह बेजवान है वह कोई बोलने रहे है लेकिन हम